हेलो डियर स्टुडेंट वेल्गम टी ओर चैनल एज वी टी टी एलेक्ट्रिकल हब तो डियर स्टुडेंट जैसा कि लास्ट क्लासेश में हम लोगों ने डिसकेशन किया बेसिक टर्मोनोलोजी जो हम लोग की इलेक्ट्रिकल बात करते हैं तो सबस्क्राइब को हैं डेल्ली जो ग्लासेश के अप टू डेट समेस्टर से लेके और सारी जारी आप लोगों electrical and electronics means double E or triple E branches के लिए available है तो आप जो है कि जैसे हम लोग बात करने वाले हैं कि आज की जो class है जैसे कि network theorem का हम लोग networks का बात कर रहा हूं तो basic term जो हम लोग हमेशा use करते हैं short circuit और open circuit तो आज की जो class में short circuit और open circuit जो है कि आप लोग को पूरी तरह से clear हो जाएगी तो आज के class रू करते हैं dear student तो open circuit और short circuit के बारे में समझते हैं जैसा कि देख सकते हैं कि मैंने यहां पर कुछ circuits को बनाया हूं so short circuit और open circuit का concept को मैं आप लोग को अभी बताने जा रहा हूं जो देखिए माल लेते हैं कि सब्सक्राइट इसको अभी देखते हैं पहला want को हम लोग कवा ने सट्सक्राइब लोगा इसके После कर देते हैं 6 एक्रास में बोल्टेज यह जीरो एक जेरो कर देंगे तो बहुत ज्यदा करणेधा करने लाएगा मतलब उतलो क्या सकते हैं कि इन्फनाइट करेंट करेंगे जब सोट करते हैं तो जiro हो जाएगी jeszcze inquire हो जाएगे तो यह basic है short के बारें बताया और open का मतलब जिसे हम लोग ने दो टर्मिनल को open कर दिया तो open का मतलब समझ में रहा कि current के लिए कोई path current को flow करने के लिए तो path चाहिए ना तो कोई path है नहीं तो यहां पर हो देख सकते हैं कि current will be zero और current कब zero होगा नहीं होने का मतलब समझ में आ रहा कि resistance will be infinite resistance हो जाएगी क्या infinite resistance मतलब रुक आउट जादा मतलब वही बात करने का कोई path ही नहीं है resistance हो गया infinite सो यह basic है short circuit का open circuit का इस सबको आपको समझ के रखना है अब आते हैं short circuit इन series में यह हम लोग series circuit है suppose आप देहान से देखिए एक series circuit है हम लोगों के पास में जिसमें देखिए r1 r2 and r3 ठीक है यह तीन हम लोग का resistance connected है 12 volt source battery के साथ में है ना आप इसमें कोई short circuit नहीं किया आगी हम लोग बारी बारी से करते हैं जैसे कि पहले में ने यहां पर सब्सक्राइब यहां पर सब्सक्राइब कर दिया तो actually short करने से क्या effect हो रहा है short करने से क्या होगा तो ध्यान से देखिए जिदि हम लोग कुछ करना चाहेंगे तो भी वह कर सकते हैं तो चीज्च करेंड़ी हम लोग बात करते तो शीरीज में क्या कर से देखिए मिश्यकर simply ad करते हैं हम लोग 1 2 3 6 6 ohm हो गया हम लोग का total resistance और वोल्टेज यहां पर किटना दिया हुआ है 12 वोल्ट है ना तो यूनोट ओम श्लोग so when there is no short circuit see when there is no short circuit then the current will be 1 ampere then what will the power dissipation what is the power so you know that the power formula i think all of you know that power formula p is equal to y square r current is y square resistance is vc here resistance so total resistance is 6 so here only 6 watt see here power dissipated is only 6 watt then what will happen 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 we will be here is equal to 0 then what will happen here see again r is equal to 0 ohm okay and v is equal to 12 volt second again ohm slow i is equal to v by r so v is 12 or r is 3 that is 4 ampere so current the key increase current increase oh yeah that is i square r that is 4 square or resistance is what here resistance is 3 so that is the uh so 48 watt 48 watt so see here 6 watt that is 48 watt then power dissipation we have cracks device by speed up an hour so can I have assumed the power handle number or r is equal to 0 i square और इंटू और यह हम लोग i square आर देट इस वन मिन्स 1144 वाट तो देख सकते हैं हम लोग कहां simple normally हम लोग का जो पावर ता 6 वाट था जो हम लोग उन्हें सोट कर ज्यदा पावर इतना ज्यादा इनकीरीज हो रहा है तो जाहिज़ दबात है कि हम लोग का तरीटिंग के स्टाट कर जाए बहुत ज्यादा पावर डिसेपेट हीट है चलब ही सकता है तो यहां पर बात करते हैं यह तो चौट के बारे में हम लोग ने समझा बता रहा हूं एक तब बेसिक पर जा रहा हूं ठीक है आप इने सीरिज सर्कीट अब सीरिज में क्या होगा तो देखियाहाँ पर एक सर्कृट है यह दोनले शिरीज में है ना ogniज का तो चाहिव मैगा लेखिए इसको कर दियotte तो यह दीख तो अपर और Зपम पार किया हो जाएगा कोई करेंट इसस्प में और जो हो जाएगा जिनगी हो जाएगा parallel circuit में क्या होगी उसको screen shot लिजी हम लोग parallel बताते हैं आपको ठीक है हम लोग जो है कि short circuit और open circuit को parallel में समझते हैं जैसा कि सीरीज में हम लोग ने समझ गी है series गहते हैं कि इस सब concept को समझना बहुत ज़रूरी है यह सरकिट हम लोग complex complex circuit solve करें है short circuit open सब्सक्राइब कर दो इसको लाइटली नहीं लेना किसी को भी यहां पर जो है कि दो बलब लगी है सप्ला आप बात करते हैं कि यह लोग इसको ओपन कर देंगे तो में टरिमिनल को ही जैदि हम लोग उपन कर देंगे तो यहां से अपन का मतलब हम लोग जानती है कि क्या होता करण जीरो रिजिस्टन्स विल वी इनफैनाइट इसको बात आती है कि घ्रलेल में कोई एक बल्ब को हटा दिये मतलब डिसकनेक्ट कर दे लेकिन हम लोग का सप्लाइज वह कंटिन्यू है है तो यह बल्ब जो है कि यह बल्ब जो ऑपन करें तो आ सकती है कि इस टर्मिलं को सबका जो और сердией को बटेंसियल यह क्या है यह क्या क्रोस में लगी हुई है आप यहाँ पर बात करते हैं डियर इस्टुडेंट सिंप्ली हिए विसको सॉट कर देते हैं इसको हम लोगोंने सॉट सार्कुट कर दिया तो क्या होगा वाट विल हैपन यह टर्मिनल जैदि सोट हो जाएगी इसका मतलब क्या करेंट हो जाएगी keeping और करेंट हो जाएगी जव इन्फानाइट तो बहुती ज़्यादा हम लोग का हीट होगा इन्फ़रो करेंगे तो यहाँ पर जीत हम लोग बात करेंगे锯 कि इस टर्मिनल को सूट कर देते हैं ठीक है तो समझेकि यह भी was कि यह देखा हम लोगों ने short circuit और open circuit को सीरीज और parallel में समझ गए हैं आज की short video में आप लोग ने देखा कि simple short circuit क्या होती है open circuit क्या होती है तो इस सब terms को समझना जरूरी है आशा करते हैं कि आप लोगों को सारी classes समझ में आ रही होगी और सबसे पहले चीज़तों में आप लोगों को यह कहूँगा कि आप लोगों नोट्स बनाई है जैसे network theorem start है तो नोट्स बनाई है machine की classes चल रही है तो आप नोट्स बनाई है और मैं semester हो या competitive examinations का त्यारी कर रहे हैं dear student आपके लिए बहुत ही benefit जो होगा आप लोगों के लिए हाँ और एक चीज़े में आप लोगों को कहना चाहूंगा कि जो basic पढ़ाई जो mathematics है या physics में जो आप लोग कुछ doubt रहता है तो मेरे description box में देखिए मेरा जो एक channel है जो स्वामी विवेकरन टेक्नो टुटोरियल करके उसमें 11, 12, metric basis तक सारी physics और maths की classes available है तो वहाँ से भी आप knowledge को gain कर सकते हैं उस channel को भी आप subscribe कर सकते हैं तो okay बच्चो, okay dear student, bye all of you